ताऊ, उस टेबल पे मैं अभी गया था, बैठा था, उधर के सब लोग कह रहे हैं कि मोदी जी का मामला गड़बड़ा गया। आपका क्या समझ में आ रहा है पहले चरण के बाद?
ऐसा है, पहले चरण का हो चाहे आखिरी चरण का हो, मोदी जी 100% जो है ना तीसरी बार पीएम बनेंगे।
सीट बढ़ रही घट रही?
सीट बढ़ेंगी, देश के हालात ऐसे हैं, इसमें सीट बढ़ेंगी। आप किसी से भी पूछ लो, हालात ही ऐसे होते जा रहे हैं। कोई कुछ कह रहा है, कोई कुछ कह रहा है, पार्टियां टूट रही है, तो अब सीट तो बढ़नी है,
ये पहले चरण 102 में आपको क्या लग रहा है कि सीट बढ़ेंगी पहले के मुकाबले?
बिल्कुल बढ़ेंगी, 100% बढ़ेंगी।
विपक्ष वाले तो कह रहे हैं कि उत्तर में हाफ, दक्षिण में साफ।
वो कहते रहो, देखो ये आप अपना विचार है। जब आदमी अंदर जाता है तो जो है ना वो ये सोचता है देश की भलाई के लिए कौन काम कर रहा है। तो आज से पहले किसी ने भलाई के लिए नहीं किया, ये अपने अपने स्वार्थ में कर रहे हैं। उत्तर में साफ, दक्षिण में साफ, फिर रहेगा कहाँ? फिर ये जो है ना देश को बेच देंगे और क्या होगा। दुनिया में लड़ाई छिड़ी हुई है, अब भी यही हालात होते जा रहे हैं। ये तो बचा रहा है, किसी को भी आने के लिए किसी की हिम्मत नहीं है इसकी।
उस टेबल वाले लोग तो आपकी बात से जो उधर क्या किस तरह के लिए?
देखो वो उनके विचार जो है ना उनके हैं, हमारे विचार ये हैं। अक हम सारी जगह घूमते हैं तो हालात ये हैं, अक 100% आएगा तीसरी बार।
नहीं, सीट बढ़ेगी कि घटेगी?
सीट बढ़ने के पूरे पूरे चांस हैं, 100%।
लोग ये लोग कह रहे थे, मैं नहीं, उन लोगों का ये है कि प्रधानमंत्री narendra modi का जो जलवा 14 में था, 19 में था, उसमें गिरावट आई, पहली बात। दूसरी बात, ये जो सांसद 10-10 साल के हो गए, ये जनता से उतना नहीं जुड़े। अब मोदी जी के नाम पर कितना इलेक्शन लोग देते रहेंगे। तीसरी बात, बेरोजगारी, महंगाई, रोजगार, ये सब भी अब मुद्दा धीरे धीरे खड़ा हो रहा है और लोग विपक्ष की तरफ जाने का सोच रहे हैं, ऐसा कहना है।
देखिए वो कह रहे हैं, आप एक बात सोचिए, दुनिया में जो है ना कई युद्ध छिड़े हुए हैं, कहीं ईरान इजराइल का, कहीं यूक्रेन रशिया का, कहीं कोई कह रहे हैं। तो महंगाई तो हर चीज़ की बढ़ती है। ये महंगाई जो है ना हम थोड़ी बढ़ाते हैं या मोदी थोड़ा नहीं बढ़ाता। मोदी जो है ना 80 करोड़ आदमियों को फ्री में राशन दे रहा है, ये कहाँ से खुआ रहा है? तो महंगाई बढ़ेगी कि नहीं बढ़ेगी? आप बताइए, महंगाई स्थिर रह सकती है?
रोजगार?
रोजगार की रही बात, इतनी कंपनियां खुल रही हैं, जिसने नौकरी करनी है ना वो अपना भी बिजनेस अगले ने खुल्लम खुल्ला कह रखा, लोन लो अपना बिजनेस चलाओ, नो कंपनियां में नौकरी करो मिलेगी आपको। मैं सरकारी नौकरियां में दे रहा हूँ, एकदम तो कोई जो है ना ऐसा आदमी नहीं है छू मंतर कर दिया बेड़ा पार। ये तो 70 साल से बिगड़ा हुआ देश एकदम कैसे सुधर सकता है?
तो एक बात बताइए, ये वोट कम पड़े उसका क्या मतलब है?
वोट कम पड़े ये जो है ना ये हालात पर निर्भर करता है। आजकल कुछ तो जो है ना अपने काम में इतने बिजी है, कोई अपनी कटाई में लगा हुआ है, कोई अपने बिजनेस में लगा हुआ है।
अरे तो बिजनेस कटाई में लगा हुआ था, किसका वोट कम पड़ा? bjp का?
bjp का क्यों पड़ा है? सभी का पड़ा है ये तो। आप ये समझते हो congress का कम नहीं पड़ा, congress का भी पड़ा है। ये तो एवरेज औसतन आई है 62.37 पड़ा है, तो सभी का कम पड़ेगा, एक आदमी का कैसे पड़ेगा bjp का?
अच्छा, आप हरियाणा के हैं ना?
हाँ, हरियाणा का हूँ।
वो तो समझ गया मैं।
हाँ
तो आपके हरियाणा में 10 सीटें bjp की थी, वहां कम होंगी या 10 की 10 मिलेंगी?
देखो, हरियाणा के हालात ऐसे हैं कि 100% जो है ना कोई जोर लगाएगा बहुत ही ज़्यादा पलटा खा जाएगा तो एक आध सीट ले सकते हैं ना, तो पूरी 10 की 10 जो है ना हरियाणा से bjp की है।
अंकल आप बताइए।
मैं क्या बताऊँ आपको, भाई साहब ने बताया, मेरे बड़े छोटे भाई साहब हैं।
अरे आपका इतना साल से आपका भी उम्र हो गया, तजुर्बा हो गए, बाल साले सफेद हो गए और कलर भी नहीं कर रहे हो आजकल तो।
आप पूछो, मैं
कलर कैसे?
कलर में करता नहीं। 82 साल उम्र हो गई मेरी, 82 साल उम्र हो गई है, कलर नहीं करता, नेचुरल रखता हूँ।
हाँ
और सेहत भी नेचुरल है, सेहत भी नेचुरल है, कोई दवाई नहीं लेता, गोली नहीं लेता, भाई साहब को जानते हैं।
हाँ, ये भी करामाती है आज की दुनिया में।
हाँ, आप पूछो, मैं जवाब देता हूँ आपको।
आप ये बताइए कि आपको क्या लगता है कि मोदी जी की हैट्रिक हो रही कि नहीं?
ये जितने बैठे हैं ना सारे, ये मैं कह नहीं सकता, सारे के सारे मतलब मोदी विरोधी हैं।
हाँ हाँ, नहीं बोलिए बोलिए। मोदी विरोधी?
हाँ, 100%। मतलब जैसे होता है ना एक पेड सर्वेंट, आपको ये पैसे दे दिए, आपने ये बोलना है बस, ये ऐसी भाषा बोलते हैं।
ऐसे कौन पैसा देते हैं? मांगने पर कोई पैसा नहीं।
मैंने एक मिसाल दिया आपको कि ऐसी भाषा बोलते हैं।
अच्छा अच्छा,
हकीकत इनसे पूछो किसी को बुला के कि मोदी के मुकाबले में आपके पास कोई देश में नेता है, एक भी बता दो आप, सिर्फ एक बता दें। ये लोग जितने बैठे हुए हैं, अगर कंपैरिजन करोगे सारे देश का लगाओ, पूरे का, जितने भी प्रदेश हैं, एक एक प्रदेश में एक एक है। बंगाल जाओ तो ममता के सिवा कोई नहीं, साउथ में जाओ तो स्टालिन फिस्टालिन जो हैं उनके सिवा कोई नहीं। सारे देश में राष्ट्र की बात करोगे तो मोदी के सिवा कोई नहीं आपके पास। और आपके पास जवाब है तो आप दे दो, News24 में देखता ही रहता हूँ, आप जवाब दे दो मुझे। आपके पास कोई जवाब है ऐसा कोई कि मोदी की पर्सनैलिटी के ऊपर, काम के ऊपर, और जितना भी उन्होंने काम किया है 10 साल में समझ लो, किसी और नेता ने किया है? आप बता दो, आप पत्रकार हो और घूमते रहते हो सारी पब्लिक में।
आप उनको कह रहे हैं कि वो सब के सब मोदी विरोधी बैठे हैं, तो मैं ये कहना मानूं कि आप दोनों भी मोदी समर्थक बैठे हैं?
हाँ जी, नहीं मैं हकीकत से बात करूंगा, सच्चाई से बात करूंगा।
वो भी कह रहे हैं मैं हकीकत बोल रहा हूँ। अरे सुनो अंकल, आप तो बुजुर्ग हो, मेरे पिता से भी ज्यादा उम्र के हो।
लोकतंत्र है।
मैं ये कह रहा हूँ कि ये तो लोकतंत्र है, उनको अपनी बात कहने का हक है, आप अपनी बात कह रहे हैं।
कह दिया, मैंने उसका विरोध नहीं किया, मैंने उनका विरोध नहीं किया, पर उनके पास इसके बात का जवाब नहीं है।
हाँ
मेरे पास आते हैं, कल एक आया था इन्हीं में से, एक आया था कह रहा थी मोदी की 140 आएगी।
हाँ,
मैं कहा चलो इसका मतलब 140 आएगी, वो प्रधानमंत्री नहीं बनेगा। कोई और मुझे बता दो आपके कहने से कि मैं मोदी को छोड़ के किसी और को वोट दूँ, कोई एक नाम बताओ। वो भाग गया, नहीं बता सका।
गया।
मोदी के मुकाबले में देश में कोई अगर है कोई तो मुझे नाम बता दो, मैं वोट उसको दे दूंगा। नहीं बता सकेंगे आप, हकीकत नहीं है आपके सामने।
देखिए, ये जो लोग कहते हैं कि ये देश जो लोकतंत्र है, ये संसदीय प्रजातंत्र है, ये प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ इलेक्शन नहीं है कि एक तरफ आप मोदी का चेहरा करें, दूसरी तरफ आप मुद्दों पर, आप जनता की समस्याओं पर, आप जो जो आरोप या जो जो वायदे करके आए थे चुनाव में, आपके 10 साल की सरकार पर उनकी समीक्षा करने का वक्त आ गया।
ठीक है,
आप इलेक्टोरल बॉन्ड के मामले में जब आप ले आते हैं तब तो आप कहते हैं कि पहचान गुप्त रखी जाएगी। सुप्रीम कोर्ट में जाकर के एसबीआई कहती है कि आंकड़ा हम नहीं दे सकते, हम चुनाव के बाद देंगे, और जब आंकड़ा आता है तो पता चलता है
ये एडमिनिस्ट्रेशन गलतियां हो सकती हैं, अभी ये नहीं बताया, वो नहीं बताया, ये नहीं किया, वो किया। इलेक्ट्रल बॉन्ड क्या bjp ने शुरू किया, इलेक्ट्रिक बॉन्ड किसने शुरू किए थे?
बताया नहीं, वो तो छुपा रहे थे। हाँ, bjp ने
उससे पहले नहीं थे बॉन्ड, ये पैसे किसने,
नहीं, अभी यही तो बात है, उसके पहले नहीं था इलेक्टोरल बॉन्ड, अभी था।
तो ये क्यों शुरू किए? इलेक्ट्रिक बॉन्ड है क्या? समझो मैं ना समझूँ, मुझे नहीं पता ये क्या है इलेक्ट्रिक बॉन्ड।
अरे बताइए आप 82 साल के, यही तो देश में देखिए मुद्दे भी जनता अपने, नहीं एक मिनट अंकल, जनता भी उतना ही जानना चाहती है जितना जितना जानना चाहती है उतना ही जानती है। इलेक्टोरल बॉन्ड पूरे देश में चर्चा का विषय बना, लेकिन मैंने अभी वहां बातचीत में कहा इस देश के आम आदमी को यह बिल्कुल नहीं पता कि इलेक्टोरल बॉन्ड का मामला है क्या। उन्हें ज्यादा ये पता है कि पहले भी चंदा दिया जाता था, अब भी चंदा लिया जाता है, अब इसका तरीका पारदर्शी हो गया। पता
बदल दिया गया होगा, बदल दिया होगा शायद आप कहने से मोदी ने बदल दिया चंदा लेने का तरीका,
हाँ,
यही कहना चाहते हैं आप। तो क्या तरीका है वो?
चलिए छोड़िए, अब हम इलेक्टोरल बॉन्ड बताने लगे।
कंपनियों से लिया।
हम तो यही कहते हैं सबसे कि जिसको विपक्ष बहुत बड़ा मुद्दा मानता है, जिसको rahul gandhi कहते हैं कि ये सबसे बड़ा भ्रष्टाचार है और इस भ्रष्टाचार के मास्टरमाइंड, उसका देश की आम जनता को
तो rahul gandhi ने क्या congress को इलेक्टोरल बॉन्ड से पैसे नहीं मिले?
मिले,
क्यों लिए? जब वो भ्रष्टाचार है इतना बड़ा तो rahul gandhi ने क्यों लिए, congress ने क्यों लिए पैसे? इलेक्ट्रल बॉन्ड कहते ये बेकार में हम नहीं लेते, क्यों लिए उसने?
सब पार्टियों ने लिए,
फिर वही बात, जब सब पार्टियों ने तो ऑफिशियली होगा ना सबके लिए, फिर भ्रष्टाचार कहाँ से आया?
उसमें ऐसे आया।
अगर आप समझो ये चीज़ गलत है तो मैं गलत चीज़ का इस्तेमाल करूँ क्यों, उसको वापस कर दो तो ये भ्रष्टाचार नहीं लेता, पैसे भी लेते हैं लेंगे और बदनाम भी करेंगे।
बात ये नहीं है, बात ये है,
ये नहीं कह रहा आप बात बदलेंगे। अब ये बात बताओ ना, rahul gandhi कहता है कि ये भ्रष्टाचार है इलेक्ट्रल बॉन्ड, तो उसने क्यों लिए पैसे?
हाँ? तो वही तो मैं आपको बता रहा हूं कि जब सरकार ने संसद में ये कानून बना दिया कि पार्टियों को चंदा देने का ये तरीका है, तो जो जो पार्टियां सरकार में थी सबको मिला।
आप नहीं बता,
आप सुनिए, हाँ,
तो संसद में पास हुआ ना ये बात संसद में पास हुई ना, तो जो संसद में पास हो गई वो ठीक है, उसको भी हम गलत मानेंगे तो फिर कैसे मानेंगे, फिर संसद कैसे चलेगा?
मतलब आपको इलेक्टोरल बॉन्ड के बारे में ज़्यादा कुछ पता नहीं है, लेकिन आपको मेरी बातचीत से ये जो पता चला उसके बाद आपको ये लगता है कि जो सरकार ने किया वो सब सही है, बस
यही बात है कि संसद में पास हुआ इसलिए वो ठीक है। हाँ, जो संसद ने किया पास किया वो सही है।
ठीक। अब आप छोड़िए, इलेक्टोरल बॉन्ड छोड़ दीजिए बस, जब आप इस मान्यता के तो कोई बात नहीं।
सरकार संसद के हिसाब से चलती है।
यही तो बात है, देश बिल्कुल दो ध्रुवीय है, या तो उस तरफ है या तो इस तरफ है। तो मैं आपसे ये जानना चाह रहा हूं, आपको 102 सीटों में क्या लग रहा?
किसमें 102 को छूटो, मैं तो पूरी सीटों की बात कर रहा हूँ। मैं तो ये कह रहा हूँ 500 की 500 सीटें मोदी की आए, एक भी विपक्ष का ना जाए, विपक्ष किसी लायक है नहीं
1 लाख भी, 1 लाख भी नहीं।
ना एक भी नहीं आना चाहिए। तो अगर जो नालायक आ जाएगा तो देश का बेड़ा गर्क करेगा जो अब तक हुआ है।
चलिए ठीक है, अब जरा
70 साल में क्या किया आपने?
चलिए ठीक।
पत्थरबाजी आपने शुरू करी, तुष्टिकरण को आपने किया, मुसलमानों को समर्थन। आप congress का मैनिफेस्टो पढ़ा है ना आपने, सारी की सारी ये देंगे तो मुसलमानों को, वो देंगे तो मुसलमानों को, ये देंगे तो मुसलमानों को। वो साले जो भारत में से रहने वाले हो गए वो कहाँ जाएंगे? वैसे पढ़ा है ना आपने मैनिफेस्टो।
एक वैसे एक बात मैं आपको बता दूं, congress पार्टी के मैनिफेस्टो में, आपने तो पढ़ा नहीं ये पक्का है, मैंने पढ़ा है, पूरे मैनिफेस्टो में मुस्लिम शब्द का इस्तेमाल एक बार भी नहीं हुआ।
मैं हिंदू मुसलमान की बात नहीं कह रहा हूँ,
एक बार आ रहा हूं।
अल्पसंख्यक। अल्पसंख्यक।